नमस्ते दोस्तों, राइट हो मेरेमिरिक चैनल में आपका स्वागत है लेटेस वीडियो देखने के लिए लाल कलर सब्सक्राइब बटम पे अभी क्लिक करें ऐसा माना जाता है कि हमारा सरीर हर तरह की बिमारी से लड़ने के लिए पूरी तरह से सक्षम होता है अगर हम भी चाहे तो किसी जंगल में रहने वाले जानवर की तरह ही बिना बिमार हुए लंबी उम्र तक जी सकते हैं और सरीर में मौझूद बड़ी से बड़ी बिमारियों को मात्र कुछ ही महिनों में हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं आपने देखा होगा जादतर जानवरों को नहीं किसी वायरेस या बिमारियों का खत्रा होता है और नहीं उन्हें हॉस्पिटल या दवाईयों की ज़रुरत पड़ती है फिर हम इंसानों के साथ ऐसा क्यूँ? दरसल हमें और जानवरों के बीच में दो सबसे बड़े अंतर है पहला हमारा पाचन और दूसरी हमारी यूमिनिटी का लेकिन पाचन और यूमिन सिस्टम के अंतर सिर्फ जानवरों में ही नहीं बलकि अलग-अलग इंसानों के बीच में भी हो सकता है उधारन के लिए भारत में फैले करोना वायरिस के करेंट डेटा पर नजर डाले तो करीब एक करोड से जादा लोग करोना की चपेट में आ चुके हैं जिसमें से लगबग 10 लाक से जादा लोगों की मौत हो चुकी है और लगबग 90 लाग से जादा लोग करोना वायरेस से रीकवर करके ठीक हो चुके हैं इलाज की हालातों को छोड़कर करोना से रीकवर होने या नहीं हो पाने वाले लोगों के बीच में सबसे बड़ा अंतर है वो है उनका यूमिनिटी का वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग कई सालों में मुश्किल से एक से दो बार ही बिमार पड़ते हैं और बड़े से बड़े रोगों से लड़कर भी लंबी उम्र तक खुद को स्वस्त रख पाते हैं सरीर में चल रही गंभिर बिमारिया खतम हो सके हम पर इलाज का जल्दी असर हो या हर तरह से वायरिस और बैक्टेरिया से हमेशा बचे रहें इसके लिए हमारी यूमिनिटी का स्ट्रॉंग होना बेहर जरूरी है क्या आप जानते है करोना एक ऐसा वायरिस है जिससे हमारी यूमिनिटी असानी से लड़ सकती है और इस वक्त दुनिया में ऐसे कई लोग है जिनके इस्ट्रॉंग यूमिन सिस्टम की बदौलत करोना भी उनका कुछ बिगार नहीं सकता ऐसे में सवाल उड़ता है क्या आपके यूमिन सिस्टम इतनी मजबूत है कि वो करोना और अन होने का संकेत देते हैं और साथ ही जानेंगे कुछ सबसे आसान उपा है जिनसे कम समय में आप अपने यूमिन सिस्टम को पहले से 10 गुना जादा मजबूत और ताकतवर बना पाएंगे जब आपकी यूमिनिटी पहले से जादा इस्ट्रंग हो जाएगी तो सरीर लंबे सम जो का दर्द कम हो जाएगा आप पहले के मुकाबले बीमार भी कम पढ़ेंगे किसी तरह की चोट घाव या इलाज में बोडी जल्दी रीकवर होने लगेगी और जिन बीमारियों ने लंबे समय तक आपके सरीर में जगा बना रखी है वो बीमारिया भी धीरे-धीरे खत्म होने लगेगी आईए सबसे पहले बात करते कुछ फूट्स आइटम और अर्वेदिक होम रेमिडिस की जिने अपने रेगुलर डाइट में सामिल करके हम अपने यूमिनिटी को पहले से कई कुना ज्यादा ताकतवर बना सकते हैं जैसे कि दोस्तों गिलोई अगर आप कम सम में अपनी यूमिनिटी को तेजी से बूस्ट करना चाहते हैं तो गिलोई को अपनी रेगुलर डाइट में जरूर सामिल करें यूमिन सिस्टम को मजबुत बनाने वाली यह आडवेद की सबसे बड़ी पावरफुल हर मानी जाती है गिलोई का सबसे पहले हमारे पाचन पर असर होता है यह हमारे वाइरेस और बुखार से लड़ने के सासत बालों का जणना डाइबिटीज, कॉलेस्ट्रोल, जोडों में दर्द और लिवर से जुड़े रोकों में बेहत फाइदे मंद होता है गिलोई का इस्तमाल आप तीन अलग-अलग तरिकों से कर सकते हैं खाना खाना खाने से पहले ले सकते हैं इसके अलावा गिलोई के चूड यानि की पाउडर, सहद या फिर गरम पानी के साथ सेवन किया जा सकता है इन सबके अलावा ताजे, गिलोई, तने और पतों का जूस सबसे ज़्यादा फाइदे मंद होता है विटामिन C और विटाम हमारे सरीर के white blood cells की production को तेजी से बढ़ाने में काम करते हैं जो कि हमारे human system का सबसे जरूरी पार्ट है फैराने की बात तो यह है कि आज हर दूसरे व्यक्तिक के सरीर में विटामिन की कमी यानि के deficiency हो चुकी है और उससे भी खराब बात यह है कि ज़्यादा तर लोग इस से पूरी तरह से अंजान हैं अपने regular diet में vitamin C और vitamin D के rich food को सामिल करके आप अपने humidity को तेजी से boost कर सकते हैं vitamin C के लिए सबी तरह के खटे फल जैसे कि संत्रा, आवला, कीवी और मोसंबी जैसे फलों का इस्तमाल किया जा सकता है इसके अलावा हरी और लाल सिमला मिर्च में भी vitamin C की मातरा बहुत अधिक होती है और सबजियों में पालक, ब्रोकली, मेथी और पत्ता घोबी जैसी सबी हरे रंग वाली सबजिया vitamin C से भरपूर होती है vitamin D के लिए आप गाय का दूद, मस्रूम, बदाम और संतरों को अपनी डाइट में सामिल कर सकते हैं लेकिन vitamin D का सबसे बहतर सोर्च है सूरिका प्रेकास जी हाँ दोस्तो, रोजाना सूबर के समय 20-30 मिनट डूप में बिताने से vitamin D की मातरा तेजी से बढ़ने लगती है जब भी सरीर में किसी प्रकार के virus, bacteria, fungus या फिर infection से लड़ने की बात आती है तो लेसुन का नाम सबसे पहले आता है कमजोड यूमिनिटी के चलते कई लोगों थकान, आलस, हुस्ती और बोडी में energy की कमी हर दिन मैसूस होती रहती है लेसुन यानि garlic एक ऐसा super food है जिसमें लगबग दोसों से भी ज़्यादा active ingredients food पाये जाते है ये हमारी humidity को strong बनाने के साथ साथ हमारी strength, endurance को improve करता है लेकिन इसका पूरा लाब उठाने के लिए इसे इस्तमाल करने का सही तरीका पता होना बेहर ज़रूरी है सबसे पहले garlic की एक से दो कलियों को दबा कर चप्टा या फिर crust कर ले जिससे इसका juice बाहर आने लगे इसके बाद 5-10 मिनट इसे हवा के संपर्क में आने के लिए छोड़ दे ऐसा करने से इसमें मौजूद पोसक्त तो ज़्यादा असरदार बन जाते हैं और हमारी body पर इसका result जल्दी नजर आने लगता है कर्स किये गए garlic से आप garlic water यानि की लेसुन का पानी भी बना सकते हैं या फिर इससे लेसुन की tea भी तयार कर सकते हैं garlic water बनाने के लिए कर्स की गई लेसुन को हलके गुनगुने पानी में मिला कर 5 मिनट के लिए छोड़ दे उसके बाद ये पीने के लिए तैयार हो जाता है इस पाने को सुब़ नास्ते के आदे घंटे बाद सेवन किया जा सकता है गालिक की टी बनाने के लिए एक से देड़ ग्लास पाने में कर्स की गई गालिक की दो से तीन कलिया डाल कर इसे दो मिनट तक अच्छी तरह उबाल लें उसके बाद जब यह थोड़ा ठंडा या फिर हलकाल गुनगुना रह जाए तो उसमें थोड़ा सा सहद नीबू का रस मिला कर पिए इस तरह से आप लेसुन का हपते में तीन दिन इस्तमाल करें यूमीन सिस्टम को पहले से बहतर बनाने के साथ-साथ बालो और हड़ियो को मजबूत बनाता है और बोड़ी को अच्छी एनरजी भी देता है वीडियो में बताई गई सबी चीजे यूमीरिटी को बहतर बनाने के लिए सबसे ज़्यादा फाइदे मन्द है लेकिन आप पर इसका कितना असर हो रहा है ये आपके डेली रूटीन की हैबिट और लाइफ स्टाइल पर ही काफी निर्भर करता है किसी भी उपाई का असर या परिणाम बोडी पर कम समय में ही नजर आए उसके लिए हमें सौधानिया बढ़तने और कुछ गलत आदतों को बदलने की जवरत होती है कहने का मतलब ये है कि यदि हम एक तरफ यूमिर्टी को बढ़ाने वाली चीज़े को अपनी डाइट में सामिल कर रहे हैं तो दूसरी तरफ हमें उन गलतियों और उन आदतों को बदलना होगा जो जाने अंजाने में हमारी यूमिर्टी को खराब कर रही होती है जैसे कि दोस्तों हमारी नीद, स्लीप साइकल हमारी यूमिर्टी सिस्टम पर सबसे ज़्यादा ज़रुरत होती है क्योंकि 24 गंटे में स्लिप जितना समय हम सोते हुए नीद में बिताते हैं उतना ही समय हमारी यूमीन सिस्टम को मिलता है सरीन में गंदगी निकाल कर रिपेर करने के लिए। यही वज़य है कि जब हम बीमार पड़ते हैं तो फास्ट रिकवरी के लिए हमें सबसे ज़्यादा आराम और सोने की सला दी जाती है। जो लोग समय पर नहीं सोते, प्रॉपर नीद नहीं लेते या जिने अच्छी नीद नहीं आती उनका यूमीन सिस्टम हमेशा कमजोर रहता है। इसलिए आज सही अपने नीद के प्रतिक गंभिरता बढ़ते और रोजानक कम से कम सास से नो गंटे की नीद जरूर ले। आज कल जीस तरह का भोजन हम कर रहे हैं उसमें न्यूटिरियम की मात्रा बेहत कम हो चुकी है। ऐसा इसलिए क्योंकि हमारे डाइट का लगबग 70% हिस्सा पैकेश फूड आइटम और अनहल्थी जंक फूड बन चुका है। ताजा और फ्रेस खाने की जगां लोग कुड़कुरे और मुर्मुरे खा रहे हैं। बासी और रखा हुआ खाना, फैक्टरी में बना हुआ अनाज, आटा, नमकीन और पैकेट में एक्सपैरिट डेट के साथ मिलने वाले सबी फूड आइटम हमारे यूमिनिटी के लिए हानिकारक होते हैं। अपने डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा और फ़लो को सामिल करें ताकि हमारी बोड़ी को जरूरी पोसक तत्व मिलते रहें। हम सभी जानते हैं कि स्मोकिंग और डिंकिंग हमारी सेहत के लिए हानिकारक ही नहीं बलकि जानलेवा भी है। अलकोहल हमारे liver और smoking सिर्फ हमारे फेप्रों को ही नहीं बलकि हमारे पूरे सरीर को अंदर से खोखला बना देता है इसलिए अगर आपको इनकी आदत है तो धीरे धीरे कम करके छोणने की कोशिस करें क्योंकि जब तक यह जहरीले प्रदार्त आपके सरीर में जाते रहेंगे तब तक किसी भी उपाय का सरीर पर असर होना असंभव है और दोस्तों हाल में ही की गए इस्टेडी से पता चला है कि जो लोग फीजिकल एक्टिव रहते हैं उनका यूमीन सिस्टम कई गुना जादा बहतर होता है उन लोगों के मुकाबले जो लोग कम चलते फिरते या द काफे मुश्किल हो जाता है इसलिए बहतर यूमिनिटी के लिए रोजाना कुछ ना कुछ फीजिकल एक्टिविटी जरूर करें फीडो चाहे जीम हो योगा हो या फिर हलकी फुल की वॉक अपने सरीर को किसी ना किसी तरह से फीजिकली एक्टिव रखें अगर किसी भी एक बिमार के अंदर होता है और यह दिखाई नहीं देता लेकिन इस्टडी की माने तो 90% से ज्यादा बिमारियों का कारण आज हमारा टेंसन और इस्ट्रेस बन चुका है क्या आप जानते हैं हमारा यूमिन सिस्टम इस्ट्रेस को भी एक बिमारी की तरह ही देखता है और जो आम तोड़ पर जो लोग जादा इस्ट्रेस में रहते हैं वो असानी से बिमार भी पढ़ जाते हैं अंदर से कमजोड होते हैं और बिमारियों से ठीक होने में उन्हें काफी समय लगता है इसलिए लाइफ में चल रही किसी भी प्राबलम को गहराई से समझे और इस्ट्रे सेर करें बिकोज दोस्तों आपके एक सेर से लाखों लोगों की हैल्प हो सकती है सेर करना बिल्कूल ही इजी और फ्री भी है नीचे आपको सेर का आप्सन मिलेगा उस पे क्लिक करें और आपके फेस्बुक पे हो गया वाट्सवप पे हो गया जहां सेर करना है दबा के सेर क करें तो ठैंक्यू सो मुस्ट दोस्तों वीडियो को लास तक देखेने के लिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में